तो अब हम आते हैं चैप्टर के थर्ड पार्ट पे, जो है स्पीड एंड वेलोसिटी। तो स्पीड एंड वेलोसिटी ये आपने टर्म्स पहले सुने होंगे, तो इनका मीनिंग समझते हैं। तो स्पीड क्या होता है? स्पीड होता है distance covered by an object या पार्टिकल इन यूनिट टाइम, ठीक है। या मैं इसको बोल सकता हूँ is rate of change of position of a particle, ठीक है। तो ये हो गया मेरा स्पीड। अब जो स्पीड है ना, वो मेरे डिस्टेंस का रेट ऑफ चेंज है एक तरीके से। तो डिस्टेंस अपना स्केलर क्वांटिटी था, जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में देखा। तो डिस्टेंस एक स्केलर है अपने आप में। तो स्केलर क्वांटिटीज़ को जब हम रेट निकालेंगे तो वो भी स्केलर क्वांटिटीज़ ही आएंगी। तो स्पीड भी एक स्केलर क्वांटिटी है, speed is also scalar quantity. So इसका मतलब स्पीड की सिर्फ मैग्नीट्यूड होती है। अगर मुझे किसी ने बोला कि आ, मेरी कार है, उसकी स्पीड है hundred kilometres per hour and वो जा रही है नॉर्थ डायरेक्शन में, तो ये जो हंड्रेड किलोमीटर्स पर आवर के साथ डायरेक्शन मैंने मेंशन कर दिया है, ये स्पीड नहीं है, ये वेलोसिटी हो गई, ठीक है। तो वेलोसिटी, वेलोसिटी जो है, velocity is the displacement of an object in unit time, ठीक है। तो जैसे वेलोसिटी, जैसे डिस्प्लेसमेंट अपना वेक्टर था, वैसे वेलोसिटी भी अपना वेक्टर आ जाएगा। तो इसका जो है मैग्नीट्यूड भी होगा एंड डायरेक्शन भी होगा। सो लेट्स से कि मेरी कार चल रही है कोई हंड्रेड किलोमीटर्स पर आवर से। अगर मैंने आपको बोल दिया my car is travelling at hundred K M P H, ठीक है, अगर मैंने आपसे ये बोल दिया तो ये जो हंड्रेड के एम पी एच लिखा है ना मैंने, ये मेरी स्पीड हो गई कि ये हर एक घंटे में सौ किलोमीटर कवर करेगा अगर वो इसी स्पीड से चलता रहा।
ठीक है। पर अगर मैंने साथ साथ में मेंशन कर दिया मैं car is travelling at hundred kilometres per hour along X axis, कोई एक्स एक्सिस डिफाइन कर लिया मैंने, मान लो मैंने नॉर्थ नॉर्थ डायरेक्शन को मैंने एक्स एक्सिस बोल दिया, तो जब मैं ये बोल रहा हूँ इसका मतलब क्या है कि मैं मैग्नीट्यूड भी बोल रहा हूँ, डायरेक्शन भी बोल रहा हूँ। तो ये जो इन्फॉर्मेशन है मेरा, ये मेरी वेलोसिटी हो गई, ठीक है। आई होप आपको ये डिफरेंस समझ में आया स्पीड वेलोसिटी का, कि स्पीड जो है वो rate of change of distance होता है, वेलोसिटी होता है रेट ऑफ चेंज डिस्प्लेसमेंट होता है। And speed is a scalar quantity, velocity is a vector quantity, ठीक है। जैसे स्पीड का एस, स्केलर का एस, वेलोसिटी का we, vector का वी, ऐसे याद रख सकते हो आप। इसके बाद हम जो स्पीड है उसको हम दो तरीकों से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक तो होता है इंस्टेंटेनियस स्पीड एंड एक होती है एवरेज स्पीड। तो इंस्टेंटेनियस स्पीड क्या होता है? इंस्टेंटेनियस स्पीड की जब बात करते हैं तब हमें किसी इंस्टेंट पे, एट एनी इंस्टेंट, मतलब मैंने पूछा कि आ, अच्छा अच्छा ऐसा समझो कि आपकी कार होती है ना, उसमें आपने देखा तो एक स्पीडोमीटर होता है, कार में आगे एक ऐसा मीटर होता है, इसमें रीडिंग्स होती है ten twenty thirty forty fifty sixty ऐसा करके, ठीक है। तो आपका यहाँ पे एक पॉइंटर होता है, वो दिखाता है कि कार की करंट स्पीड क्या है। तो ये जो करंट स्पीड है ना, वो उसकी इंस्टेंटेनियस स्पीड है कि जब भी आप उस मीटर को देख रहे हो तो मीटर की जो रीडिंग है वो कार की रीडिंग, कार की स्पीड है उसी इंस्टेंट पे, तो ये आपकी इंस्टेंटेनियस स्पीड हो गई। पर जब मैं आपको बोलूँ कि एवरेज स्पीड, ठीक है, एवरेज स्पीड, एवरेज का मतलब क्या होता है? जब आपने एवरेज पढ़ा है बचपन में, एवरेज आपने कब सुना है कि जब हम मार्क्स की बात करते हैं, कि जैसे मैंने बोला कि मेरे मेरे चालीस मार्क्स है, मेरे दोस्त के सिक्सटी मार्क्स है, किसी के नाइन्टी मार्क्स है, एंड देन क्लास की एवरेज है सिक्सटी फाइव मार्क्स। तो एवरेज का मतलब क्या होता है कि हम क्यूमुलेटिव जब बात करते हैं, जब हम किसी बड़े चीज़ की क्यूमुलेटिव बात करते हैं, जब मैंने बोला कि पूरी क्लास के मार्क्स कितना है, तो मैं हर बंदे के मार्क्स तो बता नहीं सकता, मैं एवरेज बताता हूँ कि भाई क्लास की एवरेज सिक्सटी फाइव मार्क्स है, मतलब क्लास में परफॉर्मेंस वेरिएबल था, बट कुल मिला के क्यूमुलेटिवली परफॉर्मेंस ऐसा रहा कि सिक्सटी फाइव मार्क्स आए। अगर हर बच्चे के इक्वल मार्क्स होते तो वो सिक्सटी फाइव होते, ठीक है। तो एवरेज स्पीड में हम क्यूमुलेटिव देखते हैं, एवरेज इज क्यूमुलेटिव। तो जब मैं बोलूँ एवरेज स्पीड, इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मुझे किसी ने बोल दिया कि मेरी जो, जैसे मुझे कुछ लोगों ने बोला कि आपको अहमदाबाद से दिल्ली जाना है, देन आपको लगेंगे पंद्रह घंटे। अब अहमदाबाद से दिल्ली का डिस्टेंस इज से one zero five zero kilometres, let's say one zero five zero kilometres, and let's say कि मुझे पंद्रह घंटे लगेंगे, इंक्लूडिंग हॉल्ट्स, इंक्लूडिंग खाना पीना।
ठीक है, ये सब गिन के मेरे पंद्रह घंटे लगेंगे। तो अब हो सकता है कि बीच में मैं पंद्रह घंटों में से दो घंटे रेस्टोरेंट में बैठ के खा रहा हूँ, हो सकता है कि मैं कहीं और रुक गया, मैंने रिफ्यूल करवाई कार, हो सकता है कि मैं एक पॉइंट पे कार बहुत फास्ट भगा रहा था हाईवे पे, बट कुल मिला के मेरे पास जो रिजल्ट आया वो ये आया कि मेरी कार चली इतने किलोमीटर्स इतने घंटों में। अब मुझसे किसी ने पूछ लिया कि आपकी स्पीड कितनी थी, तो यार मैं हर इंस्टेंट की स्पीड तो बता नहीं सकता, तो ऐसे केसेस में मैं अपनी एवरेज स्पीड बताऊंगा कि यार मेरे one zero five zero kilometres हुए पंद्रह घंटे में, तो अगर एक घंटे में मैं देखता तो मेरी स्पीड जो होती ना, एक घंटे में मेरी कार कितना चलती, सेवेंटी किलोमीटर्स। तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि सेवेंटी किलोमीटर्स पर आवर जो है वो मेरी एवरेज स्पीड है, कि मेरी कार इस स्पीड पे चली नहीं है, मेरी कार कभी ज़ीरो पे थी कभी वन ट्वेंटी पे थी, बट कुल मिला के जो एवरेज बनी ना मेरी कार की वही बनी सेवेंटी किलोमीटर्स पर आवर। ठीक है, तो एवरेज इंस्टेंटेनियस में फ़र्क ही होता है। इंस्टेंटेनियस किसी भी इंस्टेंट पे, अब हो सकता है कि यही मेरी कार किसी इंस्टेंट पे इसकी स्पीड स्पीडोमीटर में वन फिफ्टी हो, हो सकता है कभी सिर्फ फिफ्टी हो, हो सकता है ज़ीरो हो, हो सकता है वन ट्वेंटी हो, वो वेरी कर सकती है इंस्टेंटेनियस। एवरेज स्पीड में हम सिर्फ और सिर्फ इनिशियल और फाइनल पॉइंट, इनिशियल और फाइनल की बात करते हैं कि इनिशियल कहाँ से हमने शुरू किया, फाइनल हम कहाँ पहुँचे एंड उसमें कितना टाइम लगा। तो इसका जो फॉर्मूला होता है इंस्टेंटेनियस स्पीड का, अ, वो होता है D S by D T का मॉड। अब एस क्या है, S vector is displacement, displacement को हम एस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो डिस्प्लेसमेंट की जो रेट ऑफ चेंज है, ठीक है, उसका मैग्नीट्यूड वो हो जाती है आपकी इंस्टेंटेनियस स्पीड। और जब मैंने पूछा एवरेज स्पीड, इसका मैग्नेट, इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है सीधे सीधा distance covered upon time taken, total distance covered divided by total time taken, ये होता है फॉर्मूला ऑफ एवरेज स्पीड। ठीक है, एंड ये होता है formula of instantaneous speed. So I hope आपको ये पार्ट में कोई डाउट नहीं है। इसके बाद हम आते हैं वेलोसिटी पे। तो वेलोसिटी में अगेन दो चीज़ें होंगी, instantaneous velocity and average velocity. अब यहाँ पे यार सब कुछ सेम रहेगा जैसा स्पीड में था। इंस्टेंटेनियस का मतलब इसमें भी वही होगा कि भाई हर इंस्टेंट पे क्या वेलोसिटी है, एंड एवरेज का भी मतलब होगा कि आ, कुल मिला के क्या वेलोसिटी है। बट क्योंकि वेलोसिटी एक वेक्टर है तो हम यहाँ दोनों जगह है हमें डायरेक्शन चाहिए रहेगा। सो let's say कि मेरी कार में ये स्पीडोमीटर तो था ही, इसमें कुछ रीडिंग आ रहा है एट्टी के एम पी एच मान लो, बट then मेरे कार में कंपास भी है। वो कंपास मुझे बोल रहा है कि मेरी कार का डायरेक्शन कुछ ऐसा है, ठीक है। So let's say this is thirty degrees west of north. तो मुझे पता है कि मेरी कार 80 किलोमीटर पर आज से चल रही है एंड ये 30 डिग्रीज वेस्ट ऑफ नॉर्थ जा रही है। तो ये जो इंस्टेंटेनियस डेटा है मेरे पास कि भाई इस इंस्टेंट पे कार की ये स्पीड है और ये डायरेक्शन है, तो मैं स्पीड, इंस्टेंटेनियस स्पीड प्लस अगर मैं डायरेक्शन जोड़ दूँ तो जो डेटा बनेगा वो मेरा बनेगा instantaneous velocity. So let's say कि मैं नॉर्थ को बोलता हूँ एक्स एक्सिस एंड वेस्ट को बोलता हूँ वाई एक्सिस। तो अगर मेरी 80 स्पीड है तो उसका कुछ ऐसा बनेगा कि भाई मेरी, मेरा एक्स एक्सिस ये रहा, वाई एक्सिस ये रहा एंड मेरा जो 80 की स्पीड है वो 30 डिग्री एंगल पे है with respect to X axis. तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि मेरा 80 का कंपोनेंट एक होगा 80 कॉस 30 जो होता है 40 रूट थ्री एंड एक बनेगा 80 का वाई के अलॉन्ग कंपोनेंट वो हो गया 80 साइन 30 यानी कि 40। तो यार यहाँ से मुझे दिख रहा है कि मेरे एक्स एक्सिस के अलॉन्ग वेलोसिटी का कंपोनेंट जो है वो है 40 रूट थ्री एंड अगर आपको पता हो तो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग हम आई कैप वेक्टर यूज़ करते हैं एंड सिमिलरली वाई एक्सिस के अलॉन्ग मेरा 40 है तो मैं उसके लिए वाई जे कैप यूज़ करूँगा। तो मेरी 40 root three I cap plus forty J cap, ये जो डेटा है ना मेरा, ये मेरी वेलोसिटी हो गई इंस्टेंटेनियस। तो इसका मैग्नीट्यूड तो 80 ही आएगा बट इसके डायरेक्शन मुझे स्पेसिफाइड है। तो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी की जब मैं बात करूँ तो इसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है D S vector by D T. देखो स्पीड में क्या था, D S by D T का मॉड था, जो मॉड साइन है ना इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड है एंड ये जो D S by D T यहाँ लिखा है इसमें मैग्नीट्यूड भी है एंड डायरेक्शन भी है, ठीक है। अब हम आते हैं एवरेज पे। तो वेलोसिटी का डेफिनेशन याद करो। वेलोसिटी का डेफिनेशन क्या था कि velocity is the displacement in unit time. तो जैसे एवरेज की बात करूँ तो एवरेज में क्या होगा, कुल मिला के क्यूमुलेटिवली, तो यहाँ मेरा फॉर्मूला बन जाएगा total displacement divide by total time. अब वही एग्जांपल लेते हैं जो डिस्टेंस में लिया था कि मेरा Mumbai Delhi distance is one zero five zero kilometres let's say and मुझे लगा पंद्रह घंटे, ठीक है। अब यार ये तो हो गया मुंबई अहमदाबाद दिल्ली, सॉरी अहमदाबाद दिल्ली का ये मेरी पाथ लेंथ हो गई कि यार अहमदाबाद से दिल्ली, हो सकता है अहमदाबाद मेरा यहाँ पे है, दिल्ली मेरा यहाँ पे है और मेरा रोड कुछ ऐसा ऐसे जा रहा हो एंड इसकी लेंथ है one zero five zero kilometres. But let's say इसके एक्चुअल डिस्टेंस जो है, जो सिर्फ ए और डी के बीच का जो स्ट्रेट लाइन है, जो डिस्प्लेसमेंट है अहमदाबाद दिल्ली के बीच का, वो मान लो सिर्फ सेवन फिफ्टी किलोमीटर्स है।
ठीक है, मान लो ये जो डिस्टेंस है स्ट्रेट लाइन का ए डी, उसका लेंथ सिर्फ 750 किलोमीटर्स है, तो यहाँ मेरा डिस्प्लेसमेंट हो गया 750, ठीक है, एंड टाइम हो गया मेरा 15 घंटे। तो यहाँ से मेरा आ जाएगा एवरेज वेलोसिटी 750 बाय 15, यानी कि 50 के एम पी एच। अब देखो ये तो होगा सिर्फ मैग्नीट्यूड 50 के M P H, direction, direction जो होगा इसका वो होगा अलॉन्ग ए डी वेक्टर। अगर मैं ए और डी को लाइन से जोड़ दूँ तो ये जो ए डी लाइन बनी इसकी जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्शन जो है, ये डायरेक्शन अगर हम इसमें जोड़ देंगे तो अलॉन्ग ए डी, तो ये जो मेरा आ गया ना 50 के M P H along A D, ये मेरा मैग्नीट्यूड भी आ गया, डायरेक्शन भी आ गया। तो ये है मेरा एक तरीके से एवरेज वेलोसिटी। तो कुल मिला के एवरेज जो है ना वो क्यूमुलेटिव बात करता है कि हमें मतलब नहीं है कि बीच में क्या हुआ, हमें बस ये पता है कि इनिशियल कहाँ पे था, लास्ट, अ, फाइनल कहाँ पे था एंड कितना टाइम लगा। हमें फ़र्क ही नहीं पड़ता कि बीच में वो कहाँ क्या कर रहा था पार्टिकल। ठीक है, तो आई होप आपको स्पीड और वेलोसिटी का फंडे क्लियर है। अ, तो इससे, इसके साथ हमारा ये चैप्टर का थर्ड पार्ट ख़त्म होता है। अ, इसके बाद हम आएंगे फोर्थ पार्ट पे नेक्स्ट वीडियो में।